दोस्तों आज की इस वीटियों मैं आपको बताऊँगा कि आप अपने एमेल को एक साथ all select करके कैसे delete कर साथे हैं और साथ ही ये भी सिखाऊँगा कि कैसे आप particular एक विफ्षार या तो किसी एक application के on email को एक साथ select करके delete कर साकते हैं बाती emails आपके phone में रहेगा यानि इस वीडियो के आपको दो ट्रीक बताने वाला हूँ All email को कैसे select करके delete करना है और साथ ही particular एक किसी application के emails को select करके कैसे delete करना है तो इस वीडियो के साथ मरे रही है पुरा एंट तर्ण जोड़ से देखे आपको बहुत को सीखने को मिलेगा और साथ इस वीडियो को लाइक करके चैनल को भी सबस्क्राइब करेज़ेगा ताकि आगे भी आपको नया नया जनकारी वीडियो देखने को मिलता रहेगा चलिए इस वीडियो को सुनू करते हैं दोसपर सबसे पहले यहांपे जी मेल अप्रिकेशन को मैं उपने मोवाइल में यहांपे देख सो तो बहुत सरा एमेल मुझे आया हुए लेकिन यहांपे कहीं भी एक आप्सण ऐसा नहीं है यहाँ पे search icon जो मिलता है आपको search box इस पे click करना है और यहाँ आपको search करना है Gmail अब Gmail जैसे ही search करेंगे तो आपको सामने कुछ step का interface आजाएगा बस आपको यहाँ three dot पे click करेंगे यहाँ पे desktop site का जो option मिलता है इस पे click कर देना है तो आपके सामने कुछ step का interface आजाएगा बस आपको ऊपन में यहाँ जो Gmail वाला website मिलता है Google Gmail तो आपको Google Gmail पे click कर देना है जैसे click करेंगे तो आपके phone में जो है जो पूरा को पूरा Gmail हो यहाँ पे खुल जाएगा अगर नहीं खुलता है तो आपको login करने नहीं है अपना Gmail account और password डालके login करने के बाद में आपके सामने इस टैप का interface आ जाएगा अब आपको यहाँ बहुत चोड़ा चोड़ा देखने को मिल जाओगा यह इस लिए क्योंकि यह पूरा desktop साइट पर यानि केंप्यूटर में जैसे खुलता है वैसे आपके phone में यह पूरा अखुल गया यहाँ पे आपको simply क्या करना है पूरा all select करके delete करने के लिए यहाँ पर मैं जूम करके आ और लगाना हुआ उसके लिए यहां पर देखें यहां पर स्क्रॉल करूंगा तो यहां पर सिर्फ और सिर्फ पचास email को ही select किया यहां पर लिखा हुआ है और पचास आया हुए वह नमबर दिखा रहा है और यहां पर conversion इस प्रैमरी करके option है तो बुरू करने के लिए इस पर select all पर click कर देना है अब यह पूरा पूरा select हो गया है मेरे Gmail पर जितना email आया हुआ है सब select हो गया है अब उसके बाद यहां पर क्या करना होगा है यहां पर आपको थोड़ा सा जूम करके दिखाता हो यहां पर एक delete का box मिलेगा आपको simply delete वाले icon पर click करना है और click करने के बाद में आपके सामने step से interface आएगा confirm bulk action और यहां पर एक okay का button मिलेगा आपको जैसे होगे आप click करेंगे तो यह आपके Gmail से सारे email को delete कर देगा bulk में एक साथ तो इस प्रकार से आप on select करके delete कर सकते हैं अपने Gmail से पूरे emails को लेकिन एक trick आपको और बताना है क्या आपको फि बहुत सारा जो email आता है उस website के email को delete करना है तो उसके लिए आप चलिए सुवे cancel कर देता हूं उसके बाद यहां पर मैं all select को हटा देता हूं तो उसके लिए आपको क्या करना होगा यहां पर एक search emails का option में बता है search mail का यहां पर search mail करना है और मानके चलिए मुझे grow application से बहु जो इसके mail मिला वह और आप यहां पर simply क्या करना है यहां पर एक स्कॉयर का box में लिए फिर से select करना है और यहां पर शिघ्ण करने के लिए यहां पर फिर से त्रह स्लाइट करेंगे और यहां पर select all करके option के और उनकर प्लिक करने के बाद में आपके सामने पूरा पुरा प पर क्लिक करके आप उस email को डिलीट कर सकते हैं जिसको आप डिलीट करना चाहते हैं और दोस्तों अगर आपको बहुत सारा email किसी एक website या किसी एक application से आता है बार बार आता है तो उसको कैसे आप ब्लोग कर सकते हैं उसके लिए आप इस वीडियो को जोर से जाकर के देखेगा और संग्जेट रीक यूट्यूब चेलर को जन्दी से सब्सक्राइब करके notification को और पिसरेट कर लिए ताकि आगे भी आपको नया नया जानकारीवला वीडियो देखने को मिलता रहेगा मैं मिलता हुँ नैश्ट कमाल के वीडियो में तब तब आप में अक्षियान रखिए एंचे एंद बंदे मात्राम